तो डॉक्टर गेरा साब हैं काफी लंबे अर्से के बाद कोई इस तरह की हस्ती हमें मिले हैं जिससे दिली जो सवाल है एक पूरा जो हीप कहें सवालों का धेर मन में जो है कि कोई सरकारी संस्था से ऐसी ऐसा व्यक्तित्व का धनी व्यक्ति जो सामने आए कि जो दिल खोल करके इन सवालों का जवाब दे पाए तो डॉक्टर साब सबसे पहले मैं एक बार फिर पुने हैं आपका हार्दी कभी नंदन करना चाहूंगा डॉक्टर सुमित गुजर हैं यहां पर और इनी के प्रांगन में इनी के घरांगन में इस गोधन की आसिरवाद से हमें यह opportunity मिली है यह मोका मिला है कि दो चार पांच सवाल जो किसान वर्ग की तरफ से मैं सरकारी जो उनकी तरफ से मैं पूछ पाऊं तो डॉक्टर साब सबसे पहला जो सवाल है हरदेनू नसल को विक्षित किया गया अभी नसल नहीं बनी है हरदेनू के उपर काम किया गया कुछ कितनी सफलता आप उस नसल को इस परियावर्ण में आप देखते हैं और कितने साल तक तक तकरीवन इस संस्थाने इस नसल को या इस क्रोश ब्रीड को तयार करने में जो पिसमे 17-18 वर्ष का एक अच्छा परियास है जी और यह कोई नेसरगिक परियास नहीं नहीं न एक चोटा सा परियास सफल परियास मैं कहूंगा हर देनों का भी है किंतु कोई ब्रीड बनाने के लिए कुछ लाख में पशु चाहिए होते हैं जो अभी हम नहीं पहुंच पाए परियास है किसानों को भी साथ लेना होगा बड़े लेवल पे इन पशु को खड़ा करना हो पर बात वही है बात यह है कि जो चलता वही है जो बिखता है और दूसरी बात है ममी कहती है कि भरिया उसका जानी है जिसका तोड चड़े कि उसी का कांटा बरा हुआ हुआ है जिसके कांटे में आगे कुछ रितता हो गहा काते हो और बानियें की दुकान से बोरी खाली होत बात को कि अगर हम अब हम दो रहे पे खड़े हैं इस समय देश बहुत ऐसी जगह पे खड़ा है कि नकली दूद की भरमार है और असली दूद हम पुगा नहीं पा रहे हैं और दूसरा कि हम ग्राहक को जागरूक नहीं कर पा रहे हैं मैंने पिछले दिनों बहुत अच्छी तरह से कोरिया का एक मॉडल स्टेडी किया उन्होंने सवा दो लाख परिवारों का नेटवर्क खड़ा कर दिया है और अब उन किसानों का वो किसान हैं पड़े लिखे लड़के हैं उनमें से चार पशू चिकितसक हैं बाकी कॉमर्स के ग्रेजुएट हैं सवा दो लाख परिवारों को जोड दिया और ये उनसे कसम दिलवाली कि तुम दूद लोगे हमारा पनीर लोगे हमारा सबजी लोगे हमारी सबन लोगे हमारा बना हुआ अब समझे इस बात में इसलिए बार बार निवेदन करता हूं कि इस टाइम किसान को ग्यान की जरूरत नहीं है किसान को इस टाइम संग्ठन की जरूरत है किसान को इस टाइम मर्किट कबू करने की जरूरत है नहीं तो ये बिचॉलिये हमें कहीं नहीं टिकने देंगे हम एक कदम चलते हैं ये हमारी चार कदम हमें पीछे खीच लेते हैं आप बात करते हैं क्रोस्प्रेड की, क्रोस्प्रेड वाइबल नहीं हो पाता है इस वातावरन में, वो एक जनरेशन और दो जनरेशन के बाद गहमड होके, केटोटिक होके, मेटाबॉलिक सिंड्रोम से गरस्त होके, लेवटी खराब, खून खराब, मच्छर इतना है, यूट्रस खराब, बच क्या वो बच्चे पैदा करेगी, तो डॉक्टर साब, ये तो एक हमारा जो नीती निर्धारित करने वाले जो टेबल है, उनको अच्छी तरह से पता है, कि जो ये नसले जहां से लाई गई हैं, वहां पर तमाम हाईजीन का ध्यान दखा जाता है, और यहां पर तो उसी से दूद निकाल लेते हैं, तो माहोल तो शुरू से ही ऐसा था, अब जो हमारा जो दूद है, यूरोपिन कंट्रीज में जो प्रवेश होता है, तो सबसे पहले हाईजीन के परामीटर पर ही इसको नकार दिया जाता है, कि आप सबसे पहले हाथ धोएं, फिर टिट्स को इस पान, उनके पास खाने के लिए अन्न उपजाने के लिए जमीन तक उपजाओ नहीं है, तो वो एक हमारे अच्छा कस्टमर बेस बन सकते हैं, लेकिन क्योंकि यहां पर इन पेरामीटर के उपर न तो कोई सरकारी संस्था है, अवेरनेस करवाती है, ना कुछ यहां पर किसा खुद अपने स्थर पर ध्यान दे पाता है, तो यहां पर एक्जोटिक में ला पाना, यह भी एक गेम प्लान है, आप इसको समझेए, यह खरीदे हुए मीडिया का एक गेम प्लान है, कोई भी दूद जो वहां आ रहा है, वो गिला दूद नहीं आ रहा है, वो मिल्क का पा इसमें सुमेटिक सेल काउंट जादा है, कि इसमें बैक्टिरियल लोड है, अरे जब पाउडर बन गया तो यह चीजें तो रही हिं ही ना, जब वो उसका वाश्पी करन कर दिया, तो यह बैक्टिरिया क्या है, बैलोजिकल मेटिरियल है, जब दूद पाउडर होगा सबसे दूद देने को त्यार थे, दूद हमारा था, प्राइज वार हुई, उन्होंने सूखा दूद सब्सिडाइज करके अपने किसान को बचाने के लिए हमारे तरल शुद क्वालिटी के दूद से टकरा कर सस्ते पे वहां दे दिया, वो मार्केट हमने इसी लिए खोई, मैं यह किसान को क्या मिला, 12 रूपे, 14 रूपे, अब दूद का रे ठीक हो गया है, प्लाइज को बनाना चाहिए, पिछले दिनों गलट आया दूद का, दूद की प्राइस 16 किलो 14 किलो गिर गईए, मैंने उन दिनों परवास लिया, वाईसाब किसी भी चाहे चंदीगड़, चाहे अंबाला, चाहे माजे में, चाहे राजस्तान में, जितने भी दूद के बनाने वाले पाउडर बनाने वाले थे, तीन तीन शिफ्ट में उनने काम किया, पाउडर बना के रख लिया, परकिसान को क्या मिला, 12 रूपे, 14 रूपे, अब दूद का रे ठीक हो गया है, को मनाम सी जानता हूं, थिंक टुगेदर, टॉक टुगेदर, वाक टुगेदर, संगठन खड़ा कीजिए, पहले अपने तहसील पे, अपने जिले पे, आपको कोई नहीं रोक सकता, जो आपके दूद की फैट है, जो आपका जीन पूल है, भाईसाब ग्लोबल वार्मिंग को लोग भूल जाएंगे, जो आपका हर्याना है, जो आपका थारपरकर है, जो आपका गीर है, जो आपका बफलो है, इसका रिकॉर्ड बनाईए, इसका रिकॉर्ड अपनी वेब साइट बनाकर सुच्चा रिकॉर्ड, अंग्रेज हैं, स्टैट लगाते हैं, और उनके पा तो है हमारे जगत में हो पोलिसी परालैसिश कंवार जाती फिर फिर गिर जाती है फिर बैक टूश केर सबीदोES फिर जहां से हमने शुरुआत की थी फिर हमा वहीं से फिर शुरुआत करने लगते हूंगा कि यह पॉपुलेशन क्राइसिस है जिसमें एक बार मुझे बहुत अच्छी बात याद आती है जो मैं आपकी उमर में था तब जियर्डी टटा की बात ने चलती है जिसे आज कर लो प्रोग्रेशन में पagwater बढ़ रही है यह किसीजी सरकार की पालसी को चलने नहीं जा तो यह जो पालसीppen में गिलकुल स्यखी मानता हूं एक और रहख पर जहां में जो प्रसण बार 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 उचता है वेटनरि फील में जो मुझ जो डुक्तques हैं वो third generation doctors हमें काफी कम देखने को मिलते हैं या फिर जो सफल doctors हैं उनसे जब हम रूबरू होते हैं तो वो कहते हैं कि मेरा बेटा MBBS है मेरा बेटा MD है वो क्यों नहीं veterinary ही field में क्योंकि एक generation का पूरा तजुर्बा आगली generation में जुड़ जाता है तो वो मैंने देखा है पीछे क्यों हरते हैं क्या ऐसा कारण है आपने डिप्टी डाक्टर साब है मोहाली से वो भी काफी अच्छे उनको पशुधन के प्रतिरूची है लेकिन बात करेंगे तो बेटे साब थे MD हैं और थर्ड generation 4th generation 5th generation 10th generation के हमारे पास किसान है फौजी है वेटनरी के डॉक्टर क्यू नहीं यह ना बात यह है कि आपने ऐसा सवाल कर दिया कि अंतर मुखी होने पर मैं मजबूर हुआ saab क्योंकि आप जो है वो दिल से बात करते हैं बताएं क्योंकि यह जलन्त अभी जो बच्चे आ रहे हैं अभी एक हमारे सोनिपत से भी एक डोक्टर साब है वो जुड़े हुए हैं वो कहते हैं कि मैं खुद घर पर एक गाएं रखना चाहता हूं पहले मा मना करती थी और अब जो जोडिदार है जो बेटर हाफ है वो कहती है कि अगर ले आए तो मैं चली जाओंगी ऐसा क्यों है जबकि वो रोजी है हमारी उससे हम चीज तो एक दो पशुधन तो उपने लिए तो मेरे साथ एक सफाई करमचारी आया जी दो तो जिस समाज की कड़ी से मैं जुडा हूं हम लोग इकठे खाते हैं इकठे बैठते हैं समाजिक समरस्ता विचा सते हम लोग किसी की कास्स नी oh involved singh, वो मेरे घर में 78 से आता है, मैं 78 में 1st यर में था, नेरूम लाइब्र accounting नेरू लाइबری में आया आया मैने zeen की पैंट देखी नहीं मैं अगर को लगा मेरा सीनियर होगा मैंने नमस्ते कर दिया हफटा दस दिन के वाद मैंने देखा वो खड़ाया उसे किसी ने डगसाब कहके आवाज लिए तो मैंने भी डगसाब कहना शुरू कर दिया एक दिन मैं लाइबरेरी जल्दी आ गया तीन वर्ष बीट गए थे और एक दिन मैं लाइबरेरी जल्दी आगया आगया एएस तियारी की दो बर मैं फेल हुआ पर मैं बशु चिकितसत बन के डाक्टर बन गया जिए एस की तियारी करने के लिए छे वजे लाइबरेरी पहँच गया तो मैंने देखा हुआ वह भईसाब पोचा लगा रहा है कर दोख का इस पर चहरे पे लिए कुछ अनो पर मालाल नहीं आने दिया कि अरे अनिया कि मैं इसको दक साब stat रहा रहा तीन साल से इसके कपड़े रख कर व मेरे पैवार का सदस्य है मेरी शादी हुई या उसकी शादी हुई उसके बच्चे हुए मेरे बच्चे हुए मेरे बच्चे केमपस स्कूल में पड़े उसके बच्चे भी केमपस स्कूल में पड़े उसकी बीटी आने कहा उचिए कर दो जिया तायो जी पापा मेरी शादी ऐसे घर में कर रहे हैँ जहा बेहन से मैं जहर घालूँ कोई बच्चा गोबर के साथ नहीं लगना चाहता, कोई बच्चा सुबा चार बजे उठके काम नहीं करना चाहता, कोई बच्चा अब आप देखिये ना, जिन परिवारों में परिवार खुद काम करते हैं, जिन परिवारों में परिवार खुद काम करते हैं, जिन परिवार क जो है वो काम करता है उसके लिए नर्स है, मेडिकल ओफिसर जो काम करता है उसके लिए एक्सले टेक्निशन है, हमार यह ऐसा कुछ नहीं है, पैरा वेटनरी के नाम पे जीरो, वी एल्डी कोई काम नहीं करता, वाटर केरिण से काम लो या खुद करो, उस जो एक इंफरा नही जो ठीक क्यों नहीं होता, डाक्टर दवाई लिग देता है, MBBS, बाद में ठीक को नर्स करती है, जिसके हम कीमत को पैचानते नहीं, जो कमरे में बारा बार आती है, इस कारण मुझे लगता है, कि डाक्टर हतोत साहित हो जाते हैं, और वो नहीं चाहते है, कि जिस दर्द से वो गुजरते हैं, जानेमर को खुद गिराना, खुद पेटी मारना, खुद दवाई लगाना, खुद टीचा करना, फिर कड़ा करना, एक कर लोगे, दो कर लोगे, फिर सो जाओगे, मेडिको जो है, दिन में 1.500 की OPD करता है, क्योंकि उसके पीछे 11 का स्टाफ है, ये कर आते हैं, फिर डोक्टर साब ये चुनोतियां तो पुलिस में भी हैं, अगर देखा जाए तो फोज में भी हैं, शहीद हो जाते हैं, फिर उस मा की चाती को देखो, आप वो दुबारा अपने बच्चे को या कोई, फिर कोई महिला अगर युवावस्था में ही अपने प होजी देखे हैं, जिन्होंने अपनी लगातार दो पीडियों को खोया है, फिर तीसरे बच्चे में इतना जुनून है कि जाओंगा तो फोज में ही जाओंगा, तो इस तरह से कुछ हमारी सरकारी संस्थाओं से या सरकारी तंतर से मेरी अपील है, कि अपने प्रोफेशन से और अपनी मातर भूमी से इस तरह से जुनून से प्रेम करना सिखाएं, ये प्रारंबिक जो एक दो साल होते हैं, जब कोई भी बंदा, यूआ जब सलेक्ट होकर के आता है, कि उसके अच्छे अंदर उतने नियतिक संस्कारों का, वो किये कि चुनोतियां बहुत आएंगी, लेकिन आप पीछे तो नहीं आड़ जाएंगे, तो इसका मतलब कहीं न कहीं, ये बात आप जो बात है, तरक संगत बात है, और ये सचा, एक कड़वा सच भी है, डॉक्टर साब, मैं फिर यहां पर बताना चाहूंगा, बोर्ड बढ़ाई वाली बात ने, 2011 में असिस्टें रुक कर पाएं, कुछ गोधन की नसलों को, कुछ अच्छे नंदियों को अगर हम बचा पाएं, तो जीवन सफलता की और अगरसर है, तो एक संतुष्टी वाला, एक और मैं सवाल आप से पूछना चाहूंगा, सवाल अंत अनंत है, तो डॉक्टर साब, मुझे बताएं कि स प्रोजैनी टेस्टिट भूल, तो हम किस तरह से आज प्रोजैनी को टेस्टिंग कर सकते हैं, किसी भी सांड की जब एक डॉक्टर सीमन लगा करके और पिछे हड़ जाता है, और पशुपालक हो सकता है, उसी कटिया को अभी बेच दे, बाद में बेच दे, तो फोल अप का अगले 40 साल उस ब्रीड को बना के रखते हैं, और सुचा रिकॉर्ड जो 4 किलो दे रही है, 4 किलो, जिसकी 3.4 फैट है, 3.4 फैट, जिसकी 4.2 है, उसकी 4.2 ये रिकॉर्ड आप अपने नाम से, अपने गाउं के नाम से गूगल पर डालते जाएए, रोज का रोज रिकॉर् अपने परजैनी टेस्टिंग हो गई ना, पर समस्या ये है, कि अगर आपके पास हर्याना है, तो उसे हर्याना रखिये 40 साल, अगर आपके पास थारी है, तो उसे थारी रखिये अगले 40 साल, अगर आपके पास साहीवाल है, तो उसे साहीवाल रखिये अगले 40 साल, मैं ये आप कीजिये क्रोस पर इस lunar के बागवामें इस माइक्रो एंवायरमेंट में गवान के लिए गीर मत लाइए घवान के लिए हच एफ मत लाइए जडिये जर्सी मत लाइए सहीवाल है न आपके पस हर आप अप पर 40 साल का data हो जाएगा और फिर उनके बच्चे और उनके बच्चों के बच्चे आएंगे अपने प्रजोनी टेस्टिंग चुरू हो जाएगी क्योंकि आप कहा जा रहे हो तो डाक्टर सुमित गुजर ने घर में जा रहे हैं, या सक्षम के घर में जा रहे हैं, 40 साल बास तो सक्षम होगा, सक्षम के घर में जा रहे हैं, तो सक्षम टाइप करते ही, सक्षम डॉट बरवाला टाइप करते ही, डाटा आ जाएगा, अपने अपरजनी टेस्टिंग हो यही तरीका है जो कि Scandalian countries ने किया यही तरीका है जो अमेरिका ने किया इसके अलावा दूसरा कोई तरीका नहीं है प्रोपर रिकॉर्ड डेली का डेली और भाई ब्रीड खराब मत करो देशी गाये को चारीज का समालो आगे भविश्य के लिए जो एक बिंदू बताया है वो जरूर नोट किया जाएगा लेकिन सरकारी संस्थाओं के द्वारा अच्छे भुल वो सीमनों को पहुंचायागा डॉक्टर्स के माद्यम से गाउं गरामीन दूर दराज फार फलंग एरियाज में और वहां पर वो लगे तो यह शायद सीमन पर था आए हुए दसक से उपर का समय बीच चुका है हर्याना प्रदेश में भी और भारत वर्ष में भी तो अब तक हमने पीटी बुल को कि उसकी प्रोजनी फील्ड में कैसे आ रही है उसको कैसे हम टेस्ट कर पाए यह कमी रही क्योंकि इसके आना कोई लियाता तो है नहीं अब आप समझे इस बात को कि यहां थोड़ी सी गड़बड है आप बजार से बैंगन लेने जाते हैं आपको बैंगन की जगा बैंगन ही मिलता है थोड़ा फरक मिल जाएगा किसी में कीड़ा होगा किसी में कीड़ा नहीं होगा आप सेब लेने जाते हैं आपको सेब ही मिलेगा आप संत्रा लेने जाते उसमें च्वाइज नहीं होती, पर हमारे उस लाइन में मारम मारी नहीं है, उस लाइन में कस्टमर बड़े ध्यान से कस्टमर के मन में, ग्राहक के मन में यह है कि मुझे सेव लेना है, चुनता है, मुझे केला लेना है, चुनता है, मुझे आलू लेना है, बाटबे में लेता तो आप परियास कर लोगे तब भी अगर आप NCR में हो तो आप कह लोगे मेरे बस गिर का दूद है साहीवाल का दूद है कोई कीमत दे देगा गराहक को कोई परवा नहीं उसके घर में क्या आ रहा है उसको 35 रुबे किलो 32 रुबे किलो में सफेद कलर का दरव्य चाहिए उसक में कया सफेमन scyνεv लगवाया वह सिरफ उस साइकल पर मोट साइकल पर भाजा टे इसमें प्र होगे जो ग्राहक है और उसके लिए यह है कि उसके लिए महिना पहले इंजाम करना पड़ता है सेव जो रुबे पढ़ाएं उसके लिए अधार पर गट नदम करना क्रता है पर जब तक किसान एक गाउं में अपनी थरमस नहीं रखेगा अपना लिक्विड नाइट्रोजन महिया नहीं कराएगा अपने स्ट्रॉ अगले एक साल के सोच के कि मेरे पास यह है इसको छे महीने बाद ब्याएगी वह उसके चौदा महीने बाद ब्याएगी उस हिसाब से स् हमने रखा वो इसलिए रखा क्योंकि जो वेटनरी के डॉक्टर से उनको टार्गेट दे दिये जाते हैं 500 सीमन डोज जो है उनको दे दी गई वो टार्गेट कई बार पूरा नहीं कर पाते हैं 500 सीमन डोज को 30 रुपे के भाव से अगर उन्होंने खरीदे हैं तो वो किसी स लूप होल बन जाते हैं फिर उसमें प्लग इन टाइमली न हो पाने की वज़े से वो कहीं न कहीं फिर हमारी जो नीतियां जिस उद्देश्य के साथ बनाई जाती हैं वो उसमें तुरूटियां हमें देखने को मिलती हैं एक अंतिम सवाल डुक्टर सांगत है एक अधिम इसका नाम लेना उचित नहीं होगा फूट सेफ्टी एन सेक्योर्टी ओथॉर्टी ओफ इंडिया इस जैसे संस्थाएं हैं उन्होंने क्या दूद के उपर यह पूरा मिलावट का दोर आचल रहा है उसके उपर एक कोई चेक रख पाए क्योंकि आपने जो एक शब्द चेको और भैंसके को सिर्फ फैट के आधार पर ही माप देना एक गोधन के पतन का काररण नहीं मानते आप क्योंकि जो हमने पड़ा है कि गाएं के दूद में भैंसके दूद की अपेक्शा 10 गुना ज्यादा विटमिन A होता है ने ज्यादा विटमिन A होता है लेकिन अगर भैस के घी को और गाएं के घी को लंबे समय तक स्टोर करते हैं तो उसमें जो थोड़ा बहुत विटमिने होता है वो डिस्ट्रोय हो जाता है गाएं के घी में वो विटमिने जोंका त्यों लंबे समय तक बना रहता है तो इन मापदंड के उपर तो कोई इस तरह क्या आया ने, सिरिफ फैट का एक मापदंड पकड़ लिया, और नुट्रिशन के कोई मापदंड नहीं है क्योंकि कुछ भूड़ मैं दो झाला हैं ऊसको एंगार में निकाले उसको ट्लीच, यह सबकि नाया, यह निक नाया का फिर दिया थे तो जाले डाऊ सब्स तक्रियार के तुटार की चालेच Stream अर भाएश। और पोशक्या हमारी नूटृषिटी तो प्रोटीन भी है, इतने वर्ष में अमेरिका में भी रहा, सारा लिटरेचर वहां का पढ़ते हैं, देखते हैं, वहां भी फैट का तोड नहीं है, तो हाँ चॉकलेट इंडस्ट्री जो है, वह एस एन फ और प्रोटीन पे एड़िड देती है, क्योंकि वहां प्रोटीन च ग्राग को कोई मतलब ही नहीं, ग्राग को नहीं मतलब, लेकिन थोड़ी जाग रुकता कि माइंड में दिमाग में एक बार स्ट्राइक तो करता है, उसका कोई वैबारिक मुझे दिखा नहीं, कि दूद का मापदंड जब दूद खरीद रहा है, कोई भी बंदा देरी वाल में फैट जदा जाएगा, कर रहे हो, कर रहे हैं, पाउटर में मिला रहे हैं, ऐसे ऐसे दूद यह हैं, डॉक्टर साब, जो की साथल पर ऐसे हाथ मार करके और चुनोती देते हैं, कि मैं आपको दूद कृत्रिम दूद बना करके दूँगा, और आप किसी भी सरकारी करताओं को चुनोती दे दे, नहीं, अगर आप टेस्ट करवाएंगे, समय देंगे, पैसा लगाएंगे, तो टेस्ट हर चीज का है, दूदिया मुझे मिला, वो मुझे बोलता है, बस, अन्तिम, एक मिंट में खटम कर, परिशान नहीं करूँगा, ज्यादा बोदरेशन नह तो वो दोनू तीनू दूदिये बैठ करके मुस्कुराएं आपस में, वो बोले कि रोहोत तक में एक बैंकट हॉल ऐसा है, जो की मिष्टान बनाता है, जब शादी के समय, उस समय बोलता है, कि 400 लेटर दूद चाहिए मुझे, बताओ कितनी देर में, वो कहता है कि डेट ग अगर फैट कम मिल जाए, अगर SNF कम मिल जाए तो मैं उनका चोर और जैसे वो जो पकवान बनाने वाले हैं वो उस में उस फलेवर को और रंगत को इस्तेमाल करते हैं और उस बर्फी में भी आदे से ज्यादा माल प्लांट प्रड़क्त होता है, जी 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 अनिमल उस में कही ना कहीं कोई खेट का पड़क्त मिला होता है, कोई सेरल मिला होता है उसके उपर छीटा जो है अनिमल पैट का और अस연स जो है जो है जो गोकशी होती है जह गाओं का वद उते है उसकी खुश्भू निकालके वो डाली जाती है बहुत-च्रो 성ूश्घ है और वह तो खेल इसलिए है क्योंकि हम अपने रिष्टेदारों को शादी में बुला के जहर परोसने में परहेज नहीं करते तो यह जो जोद वाला घी या हम यह कहते हैं कि पुजा वाला घी इनके उपर बंदिशें क्यों नहीं हो रहे हैं क्योंकि पुजा वाला घी सुगंदन लगे क्रिस्टल्स देखेंगे तो बिल्कुल सेम मिलें अपको जी वो खेल है ग्रनुलेशन का और इसे हम कहते हैं कॉलिगेटिव प्रपरटीज का तो कॉलिगेटिव प्रपरटीज को सेट किया जाता है और मैं छोटा सा निवीदन यह भूम रहा था तोरंटो से अबाउट दोसो माइल नॉर्थ में है तो मैं एक मॉल में गया तो उस मॉल में मखफन अब संजिए इस बात वो इसमें सिरफ भारत को ही मानसिक्ता को बलेम नी मैं करूंगा तरनेड़ में में मैं अग्वैल्प सिटी में उस मॉल में मैं ने में हुथ उस पर गफना दोम सात डॉलर का भी अग्वै और मक्ष था सटर सेंट का भी पाया है कि साथ डॉलर को वाला खरीदने वाले को मेरी जैसे लोग को है धिकतर अंगरेज एक डॉलर एक पॉइंट वाइस डॉलर या सतर सेंट वाला मक्खन करी देड़ और वही था वहेल मचली के शरीर से वद करने के बाद निकली हुई फैट को कंडेंस करके उसकी कॉलिबरेटिव से कॉलिगरेटिव प्रॉपर्टी उसका रंग इस जैसा बना के मक्खन के नाम आयर और यहांब है तो यहां पर भी है तो डेडर Granow горתי można Michyります कियोners तो किलोड हो अगर आपको शुद घी मिल जाता है तो पशुट पाःग मेहनत करता है उसको मत्खय और फिर परिवर्तित करता है तो शुदتah में कोई ज़्यादा उसको मोल भाव देने वाला जब नहीं रह जाता तो कहीं न कहीं यह बड़ा कारण है आपको चाहत भी मुठाय करें अगर आप अपना ब्लोग बनाएं अगर आप सोचल मीडिया पर है अजयक करें तो यह अच्छा सुझा तो नौशा रुपे से लेकर के ताई हजार रुपे जिल बोशालों में मैं काम कर रहा हूं जिए भाव भावर भाव अठारा सौ रुप में घी खुद खाके अपनी मार्केट खड़ी करके और वर्डव माउट बाप सारी चीजें ठीक हैं आपकी लेकिन भारत वर्स में जो एक्रिशी प्रधान देश है 90% तो अर्जनल फार्मर्स हैं दो किले के जमिदार हैं तो एक दो पसु रखते भी हैं जुड़ता भी है रेट कोई देता नहीं है तो फिर वह हतोत साइट करके और उस भैंस को सस्ते दामों में बेशते तो तो यह तमाम चुनोतियां हैं जी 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 दो शब्द आप भी आइड बड़े बुझूर्गों ने कहा की संगठित रहोगे तो कोई आपको तोड़ नहीं पाएगा और अकले अकले रहोगे तो कोई भी आपके उपर हुकूमत कर जाएगा निगांगा पांच या दस फार्मर्स एक गाउं गाउं का सरपन्छ या कोई आजमी अपना पर्सनल गा तो उसमें जो है बेस्ट रहेगा तो यह काफी अच्छे सुझाव दिये काफी अच्छी गोधन यहां पर हर्याना नसल की देखने को मिली और भारत वर्स में संगठित हो पाना ही अपने आप में एक चुनोती है चार भाई होंगे तो उनकी विचारधारा एक दूसरे के साथ मेल नहीं खाती तो भाविश्य में देखना यह होगा कि हम कितने संगठित हो करके और फिर इन चुनोतियों से पार पाप आएंगे तो इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो यहां पर डॉक्टर शावर्ट थैंक्यू वेरी मुश्य झाल